हेलो दोस्तों, नमस्ते। राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर भर्ती और कांस्टेबल से जुड़ी हुई एक महत्वपूर्ण और अच्छी खबर आप सभी के लिए। विभाग ने अतिरिक्त दस अंकों के लिए यहाँ पर एक कोर्स शुरू किया है, तो इसके फॉर्म यहाँ पर चालू हो चुके हैं। कल दोस्तों मैंने एक वीडियो डाला था, उसके बाद में काफ़ी सारे स्टूडेंट के मेरे पास में कमेंट आ रहे हैं कि सर इनमें से हमको कौन सा कोर्स करना उचित रहेगा, क्योंकि इसमें तीन प्रकार के डिग्री डिप्लोमा कोर्सेज हैं, इसमें क्या योग्यता रहेगी, चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, किस प्रकार से हमारा सिलेक्शन होगा, रेगुलर करना है या प्राइवेट करना है, कितने कितने मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे, पूरी जानकारी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखोगे दोस्तों तभी आपको सारी जानकारी समझ में आएगी। और जो दोस्त चैनल पर नए हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, नीचे लाल कलर का बटन आपको मिल जाएगा, उसे दबाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ताकि आने वाले समय में राजस्थान पुलिस से जुड़ी हुई पल पल की अपडेट आपको यहाँ पर प्राप्त हो सके। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, सरदार पटेल यूनिवर्सिटी जोधपुर के द्वारा दोस्तों ये डिग्री डिप्लोमा कोर्सेज करवाए जाएंगे। इसके एडमिशन फॉर्म यहाँ पर ओपन हो चुके हैं। तो अगर आपको डायरेक्ट लिंक चाहिए दोस्तों फॉर्म अप्लाई का, तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, उसे जाकर आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपको सेंड कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि फॉर्म भरते वक्त आपके पास में कौन-कौन से दस्तावेज होना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों आपको बताऊंगा कि कौन सा कोर्स आपके लिए अच्छा रहेगा, वो जानने के बाद आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो पहले देख लीजिएगा, ईमेल एड्रेस आपके पास में होना ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ पर बात की जाए तो देख सकते हो जो तीनों कोर्सेज है उसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा कोर्स आपके लिए अच्छा रहेगा, आप किस कोर्स को करना चाहते हो। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा दोस्तों कि सर हमको पता नहीं है किस कोर्स से क्या फ़ायदा मिलने वाला है, तो मैं आगे पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ। एक ही वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी कि डिग्री डिप्लोमा करने से कितने नंबर मिलेंगे, रेगुलर करने से क्या फ़ायदा होगा, प्राइवेट करने से क्या फ़ायदा होगा, कैसे चयन होगा, सारी जानकारी। तो ये तीनों कोर्स एक बार देख लीजिए कौन कौन से हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन है डिप्लोमा इन पुलिस प्रशासन के अंदर, सर्टिफिकेट कोर्स है पुलिस प्रशासन के अंदर, और एक है दोस्तों सर्टिफिकेट कोर्स क्रिमिनोलॉजी यानी जो अपराध विज्ञान है उसमें। इसके बाद आपको यहाँ पर देखना है कि रेगुलर करना है या प्राइवेट करना है, वो भी मैं आपको आगे इन्फॉर्म कर दूंगा दोस्तों कि कैसा आपके लिए सही रहेगा और इससे क्या फ़ायदा होगा, रेगुलर और प्राइवेट में अंतर क्या है। अब आपका जो डॉक्यूमेंट्स के अंदर नाम है वो यहाँ पर डालना है, आपके पिताजी का नाम डालना है, मदर्स नेम यहाँ पर डालना है, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ और कैटेगरी, सभी कैटेगरी के लिए यहाँ पर ये जो कोर्स है अवेलेबल है। उसके बाद बात की जाए तो आप मैरिड हो या अनमेरिड वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आधार नंबर डालना कंपलसरी है यहाँ पर देख लीजिएगा, और अपना एड्रेस और लास्ट में मोबाइल नंबर। ये डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट करना होगा, और नेक्स्ट करने के बाद एक फॉर्म और ओपन होगा, उसमें आपके टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों के मार्कशीट का होना जरूरी है, क्योंकि उसमें आपको फिलअप करना रहेगा कि कौन से सन के अंदर आपने दसवीं कक्षा पास की थी, कितने परसेंटेज है, बारहवीं कौन से सन में की थी और ग्रेजुएशन कौन से सन में की थी। उसके बाद चालान यानी जो फीस है वो जमा कराने का ऑप्शन आएगा। तो जो फीस है वो भी मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ दोस्तों, जो ओबीसी और जनरल कैटेगरी के उम्मीदवार हैं उनसे दो सौ रुपये लिए जाएंगे फॉर्म भरने की फीस, और बाकी कैटेगरी है एस सी एस टी उनके सौ रुपये हैं। तो आगे मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। इस फॉर्म को दोस्तों आप स्वयं भी भर सकते हो और ई मित्र से भी आप भरवा सकते हो। मैं लिंक भेज दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम चैनल है उसे ज्वाइन जरूर कर लेवें दोस्तों।
अब आगे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर जो जानकारी बता रहा हूँ ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा। कल ये इंस्ट्रक्शन जारी किया गया था दोस्तों PG diploma and certificate courses के लिए। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया था दोस्तों कि आवेदन शुरू हो चुके हैं, यानी 12 अप्रैल से और 11 मई इसकी लास्ट डेट है, तो आराम से आप इसमें आवेदन कर सकते हो। अब यहाँ पर देखिएगा इसमें जो है योग्यता क्या रखी गई है और कौन-कौन से कोर्स के लिए कौन सी योग्यता का होना आवश्यक है। तो सबसे पहले ये तीनों कोर्स आपके सामने हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा है पुलिस प्रशासन के अंदर, इसमें दोस्तों रेगुलर और प्राइवेट मोड, और ड्यूरेशन यानी कितने वर्ष का है, एक वर्ष का है और 40 सीटें हैं दोस्तों जो रेगुलर के लिए है। और बाकी यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों जो प्राइवेट है वो भी एक साल का है, लेकिन इसमें दो है मैक्सिमम सीटें हैं प्राइवेट के लिए, यानी कितने भी स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकते हैं। और यहाँ पर योग्यता देखिएगा, ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपके पास में 45% अंक के साथ में। बाकी जो एस सी एस टी है उनको 5% की यहाँ पर छूट दी गई है। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि सर इसमें 40 ही सीटें, हमारा नंबर कैसे आएगा? तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, आप सभी को पता है जैसे आप कॉलेज में एडमिशन लेते हो फर्स्ट ईयर के अंदर ट्वेल्थ पास करने के बाद, तो वहाँ पर दोस्तों कट ऑफ जारी होती है आपके परसेंटेज के आधार पर। इसीलिए जितने आपके अच्छे परसेंटेज होंगे दोस्तों ग्रेजुएशन के अंदर, टेंथ के अंदर, ट्वेल्थ के अंदर, उसके आधार पर आपकी कट ऑफ जारी की जाएगी और टॉप जो 40 स्टूडेंट है उनका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा रेगुलर के अंदर। अगर आपका रेगुलर में नहीं आता है दोस्तों तो कोई बात नहीं, आप प्राइवेट यहाँ पर कर सकते हो। इसमें दोस्तों ज़्यादा फर्क नहीं है, रेगुलर और प्राइवेट का एक ही अंतर है, वो मैं आपको आगे यहाँ पर बताने वाला हूँ। दूसरा कोर्स यहाँ पर देख लीजिएगा, सर्टिफिकेट कोर्स है दोस्तों पुलिस प्रशासन के अंदर। इसकी भी सेम प्रोसेस है, लेकिन ये छः महीनों का ही है दोस्तों, और इसमें योग्यता कम है, केवल जो है सीनियर सेकेंडरी, ठीक है। इसके बाद सर्टिफिकेट कोर्सेज है अपराध विज्ञान के अंदर, ये भी छः महीने का है और इसमें भी दोस्तों सीनियर सेकेंडरी योग्यता यहाँ पर मांगी गई है। अब दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा, जो फीस थी वो मैंने आपको बता दी थी पहले भी, फिर से आप देख लीजिएगा। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए दो सौ रुपये और एस सी एस टी के लिए यहाँ पर सौ रुपये की फीस रखी गई है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आप ये फॉर्म अप्लाई कर दोगे तो उसके बाद में जो है काउंसलिंग होगी और उसमें कट ऑफ लिस्ट आपकी आएगी, फिर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कॉल करके दोस्तों, ठीक है, या मैसेज के माध्यम से, इसीलिए आपके नंबर वहाँ पर मांगे गए हैं। यहाँ पर पढ़ सकते हो दोस्तों, कैंडिडेट ऑफ मेरिट लिस्ट यहाँ पर जो है उसी के आधार पर आपका यहाँ पर एडमिशन होने वाला है। और एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो आप, जो 10 नंबर का पॉइंट है वो जरा गौर से देखिएगा, यानी जो एप्लीकेशन फीस है दोस्तों वो केवल आपको ऑनलाइन मोड से यहाँ पर जमा करवानी होगी। जो मैंने आपको बताई थी जो प्रोसेस, उसी के आधार पर आपको फॉर्म अप्लाई करना है और कोई ऑफलाइन माध्यम यहाँ पर फीस जमा करवाने का और फॉर्म भरने का यहाँ पर नहीं है दोस्तों। अब आपको बताना चाहता हूँ मैं कि कुछ स्टूडेंट है जैसे सीनियर सेकेंडरी है, वो यहाँ पर छः महीने का करना चाहता है तो उसको क्या बेनिफिट मिलेगा, और जो यहाँ पर एक साल का करना चाहता है उसको क्या बेनिफिट मिलेगा, वो भी आगे आप समझ लीजिएगा।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, कल ये राजस्थान गृह विभाग की तरफ से एक आदेश जारी किया गया था, जो सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा है अभी वर्तमान, उसमें ये अंक जोड़ने के लिए, तो बाकी जो जितनी भी वैकेंसी जैसे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल है उसके लिए भी आदेश जल्द जारी यहाँ पर होने वाला है। तो मैं आपको समझाने वाला हूँ, यहाँ पर देख लीजिएगा। अगर दोस्तों आप एक वर्ष का जो है डिप्लोमा कोर्सेज करते हो, डिग्री डिग्री कोर्सेज करते हो, उसमें अगर पिचहत्तर परसेंट से अंक अधिक आते हैं आपके, तो आपको पूरे दस नंबर यहाँ पर मिलेंगे। यानी जो एक वर्ष वाला कोर्स है उसमें अधिकतम दस अंक तक आप प्राप्त कर सकते हो फाइनल मेरिट के अंदर, और जो सर्टिफिकेट कोर्सेज है उसमें साढ़े सात नंबर अधिकतम आप प्राप्त कर सकते हो। और यहाँ पर परसेंटेज का एरिया दे रखा है, जैसे आपने ग्रेजुएशन के अंदर आपके परसेंटेज बनते हैं उसी हिसाब से यहाँ पर वेटेज इसमें दिया गया है। जैसे इस कोर्स के अंदर आपको एक वर्ष वाले कोर्स के अंदर आपके साठ से पचास परसेंट, पचास से साठ परसेंट आपके इसमें बनते हैं, तो आपको यहाँ पर पाँच नंबर मिल जाएंगे आपके फाइनल चयन के अंदर। तो आपको समझ में आ गई होगी जानकारी दोस्तों कि एक वर्ष में करने में दस अंकों का है और बाकी जो छः छः महीने वाला है उसमें अधिकतम साढ़े सात अंक आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल गई है। फीस भी मैं आपको बताना चाहता हूँ और अगला वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा दोस्तों, जो इसका सिलेबस है वो भी यहाँ पर जारी हो चुका है, कहाँ से आपको डाउनलोड करना है, कौन-कौन सी किताबें क्या पढ़नी है। सभी को दोस्तों ये कोर्स करना जरूरी है, क्योंकि आप समझ सकते हो दोस्तों दस नंबर की कीमत कितनी होती है। दोस्तों अगर आप भी कर रहे हो राजस्थान की किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी तो अनअकैडमी आपके लिए एक स्पेशल ऑफर लेकर आया दोस्तों, अभी नहीं तो कभी। अनअकैडमी पर दोस्तों उन्नीस अप्रैल से आप देख सकते हो इक्कीस अप्रैल तक यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन के लिए दोस्तों एक धमाका ऑफर चल रहा है, जिसमें आप अगर बारह महीनों का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो दो महीनों का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पर फ्री मिल रहा है, जिसमें आप सभी एग्जाम्स की तैयारी यहाँ पर कर सकते हो दोस्तों। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी जाकर अनअकैडमी ऐप डाउनलोड कीजिए और अपना सब्सक्रिप्शन प्राप्त कीजिए दोस्तों। अगर आप मेरा कोड यूज करते हो दोस्तों तो टेन परसेंट आपको एक्स्ट्रा छूट मिलेगी। Study with M K seventy code भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आगे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो जो फीस है इसमें वो भी यहाँ पर बता दी गई है। अगर आप एक वर्ष वाला कोर्स यहाँ पर कर रहे हो रेगुलर मोड से तो पाँच हज़ार रुपये फीस देनी होगी। अगर आप प्राइवेट से कर रहे हो तो चार हज़ार रुपये। अब आप सोचोगे सर रेगुलर के अंदर ज़्यादा कैसे है और प्राइवेट के अंदर कम कैसे है, तो वही सिस्टम है दोस्तों। आपने देखा होगा कॉलेज के अंदर जो रेगुलर करता है उसको अच्छे से वहाँ पर किताबें वगैरह मिलती है, पूरी कंप्लीट तैयारी करवाई जाती है, तो उसके फाइनल जब रिजल्ट आता है फर्स्ट ईयर का या सेकंड ईयर का तो उसमें आपको पता है परसेंटेज अच्छे बनते हैं, और एक प्राइवेट स्टूडेंट होता है तो उसके कम बनते हैं। तो इसका मतलब यही है कि अगर आप रेगुलर करोगे तो आप पूरे दस नंबर तक प्राप्त कर सकते हो, क्योंकि अगर आपके पिचहत्तर परसेंट से अधिक अंक आ जाएंगे इस कोर्स के अंदर तो आपको दस नंबर मिल जाएंगे। अब आप प्राइवेट करते हो तो आपको घर, घर पे पढ़ना पड़ेगा, वहाँ पर आपको टीचर्स पढ़ाएंगे। यही जो है इसमें अंतर, और कोई भी अंतर यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कॉलेज वाला सिस्टम है उसी प्रकार से है दोस्तों कि आपको यहाँ पर जो है कॉलेज के लिए नया एक विषय आपको पढ़ने को मिल रहा है। यही चीज़ आपको दूसरे जो कोर्सेज है उसमें आपको देखने को मिल रही है। थोड़ी थोड़ी फीस यहाँ पर कम कर रखी है। जैसे इसमें आप देख सकते हो सर्टिफिकेट जो कोर्स है इसमें आपको चार हज़ार रुपये हैं रेगुलर के अंदर और प्राइवेट के अंदर तीन हज़ार है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको सारी जानकारी यहाँ पर समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी जानकारी समझ में नहीं आई है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें दोस्तों, ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहां पर मिल जाए। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं कि इसमें क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, कौन कौन से सब्जेक्ट है और इसकी कब तक परीक्षा लग जाएगी दोस्तों। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट तक ये जानकारी पहुंच सके। आप सभी को पता है दोस्तों स्टूडेंट के लिए एक एक मार्क्स भी कीमती होता है। अगर आप ये कोर्स कर लोगे तो आपको दस नंबर तक यहाँ पर फायदा मिल सकता है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।